इदेरादून के जॉली ग्रांट में SDRF वाहिनी के दिक्षान परेट समारो का आयोजिन क्या गया जिसमें अपर पुलिस महानिदेशक अमित कुमार सिन्हा भी शामिल हुए इस दौरान 171 पुलिस के जवानों ने देश्रक्षा की शपत ली इन जवानों को कठो ट्रेनिंग और आधुनिक स्ष्ट और नई तकनीक के गुंड सिखाए गए हैं ट्रेनिंग के दौरान अच्छा प्रदर्शिन करने वाले पुलिस में जवानों को सम्मानित भी किया गया वह इस कारक्रम को संबोधित करते हुए अपर महानिदेशक अमित कुमार सिन्हा ने कहा कि कोई भी आपता हो या फिर वी वी आईपी मूवमेंट पुलिस के जवान अपनी ड्यूटी बखूबी निभाते हैं यह नौकरी दूसरी नौकरी से अलग होती है पुलिस का कार चैलेंजिंग कार होता है चुनाव और उसके बाद की सभी प्रक्रियाओं के लिए हमारे पास जो पुलिस फोर्स में बहुत बड़ी कमी थी जो की अभी दूर हुई है तो अभी हम लोग चारधा म्यात्रा हो या उसके बाद तवाम देखिया आपदा ग्रसित हमारा प्रदेश रहता है तमाम ऐसे ब अरक्षी ये कारे अपना सब्बन करते हैं